भारतिये क्रिकेट टीम को नया कप्तान मिला है नमस्कार मैहूर आके श्रंजन और आप देख रहे हैं नियूस बाइस को टीम इंडिया को एक नया कप्तान मिला है आच्छोग यह मत मैं बात कर रहा हूँ जिम्बाब्बे दोरे के लिए जैसा कि आप जानते हैं कि जिम्बाब्बे दोरे के लिए शिकर धवन को कप्तान बनाया गया था जो जिम्बाब्बे के खिलाफ ODI सिरीज होनी है तो शिकर धवन जिम्बाब्बे होंगे ऐसा नहीं है कि वो नहीं जा रहे है टीम के साथ, वो रहेंगे, लेकिन बाबजुद इसके एक नया कप्तान बना है, अब आपको बता दू कि वो नय कप्तान होंगे, के एल राहुल, आप ये भी जानते हैं कि के एल राहुल जिम्बाब्बे के साथ जो ODI सेरीज होनी है, उसमें टीम के दस नहीं थे, लेकिन चुकी वो पूरी तरह से फ lid नहीं थे, लेकिन अब उनकी फिटनेस को पर रखने के लिए, या ये जानने के लिए कि वो अपनी कितनी ले में हैं और वो अपनी ले में आ जाएं ये जानने के लिए BCCI ने फैसला लिया है कि केल राहूल जिंबाब्बे दोरे पर टीम इंडिया का हिस्सा होंगे और ना सिर्फ हिस्सा होंगे बलकि की कमान भी समालेंगे तो अब शिכ़र ढवन जिंबाब्बे दोरे पर भारतिये टीम के कटन नहीं होंगे टीम की कटनी केल राहूल करेंगे केल राहूल के लिए अगर मैं ODAI की बात करूं तो ये दूसरा मौका होगा जब वो भारतिय टीम के कप्तानी करेंगे हलाकि वो जो पहला उनका experience है ODI में कप्तानी का भारतिय टीम का वो बहुत अच्छा नहीं रहा है साउथ अफरिका के खिलाब जो ODI सिरीज हुई थी वहाँ पर केल राहूल कप्तान थे और वो उनके लिए बहुत बहतर नहीं रहा था शुन्य तीन से इंडिया की टीम वहाँ पर हार गई थी तो केल राहूल जिंबाब्बे दोरे के लिए भारतिय टीम के कप्तान और मुझे लगता है कि BCCI का फैसला इस मामले में स्वागत युग्य है कि वो केल राहूल को जिंबाब्बे बहेज रहे हैं केल राहूल IPL के बाद से कोई क्रिकेट नहीं खेल रहे थे इंग्लैंड के खिलाब टेस्टिम में शामिल किये गए थे लेकिन चोट की वज़ा से जा नहीं सके थे तो उनके लिए एक आवसर होगा कि अपेक्षा कृत कमजोर प्रतिद्वन्दवी जिंबाब्बे के खिलाब वो अपनी लह हासिल करें टच में आ जाए और फिर जाकर जो इशिया कप हो वहाँ पर धमाका करें और अच्छे बल्ले बाजी करें और टीम को जीत दिलाने में अपनी बोमी का निभाएं तो केल राहूल भारतिय टीम के कप्तान जिंबाब्बे दोरे के लिए एक और खबर आपको दे दू कि वाशिंगटन सुंदर के फिटनस को लेकर एक चिंता भरी खबर आ रही है लंका शायर की तरफ से खेलते हुए वो एक मैच में फिल्डिंग करते समय अपने लिफ्ट का शोल्जर पर मतलब बाएं कंदे के बल गिर गया चोट काफी थी वो फिल्ड से बाहर निकल गया एतियातर और फिर फिल्ड में वापस रही आए हलाकि उनके चोट पर और कोई बहुत अपडेट नहीं है तो जो भी अपडेट होगा लेकिन ये एक चिंता की बात है लेकिन हम उमीद करते हैं कि वो भी जल्द ही स्वस्थ हो जाएं और टीम के साथ जुड जाएं वाशिंग गितन सुन्दर फिलाल ये खबर है कि जिम्बाब्बे दोरे पर केल राहूल भारतीय टीम की कपतानी करेंगे क्रिकेट की अन्य खबरे भी हम आपको समय समय पर देते रहेंगे देखते रहें नियूस बाइस को नमस्कार